Pramod Krishnam साहब, आपसे शुरुआत करना चाहता हूं। दुविधा में दोनों गए, न माया मिली न राम। आप ही कह रहे थे मायावती जी के साथ आ जाइए, उनने कह दिया हाथी को साथी की जरूरत नहीं है। और दूसरा अजय राय जी और उनकी टीम, आप नहीं गए, आप पहले हो आए, आप समझदार आदमी हैं, तो उनकी टीम जो है वो आज उनके साथ लोगों ने झूमा झटकी कर दी। तो क्या ये राम का प्रकोप शुरू हो गया है? और आचार्य जी एक, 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 एक आग्रह है, आज शिवम त्यागी है, उनके सम्मान में शो मत छोड़ के जाइएगा प्लीज। आपको प्रणाम कर रहे हूं आचार्य जी।
<laughs> नहीं, मैं उन्हें आशीर्वाद दे रहा हूँ। मैं कभी ना तो शो छोड़ता हूँ ना मैदान छोड़ता हूँ।
मुझे भी दीजिए सर, मुझे क्यों वंचित कर रहे हैं आप आशीर्वाद से? बड़ों का आशीर्वाद मिलते रहना चाहिए।
अरे दीपक जी, दीपक जी, आपको तो हमारे हर सांस सांस में आशीर्वाद निकलता है। आप एक निष्पक्ष और निर्भीक पत्रकार हैं। मैं आपको बहुत शुभकामनाएं देता हूँ, शुभ आशीष देता हूँ। जहाँ तक आपके सवाल है, देखिए आपने दो तीन सवाल एक ही सेंटेंस में कर दिए। तो पहली बात तो मैं ये कह रहा हूँ कि भगवान श्री राम के मंदिर की प्राण प्रतिष्ठा का जो समारोह है, ये बहुत हमारे लिए सौभाग्य का विषय है, क्योंकि राम हमारी आस्था के आधार हैं। राम हमारे लिए राजनीति का विषय नहीं है, हमारी श्रद्धा, आस्था और हमारे विश्वास का विषय है और आस्था का सम्मान होना चाहिए। भारत भावनाओं का देश है। भारत को, भारत के संविधान और भारत के तमाम कानून व्यवस्था, भारत की न्यायपालिका, कार्यपालिका, विधायिका, ये सब हमारी, हमारी क्या हर एक आदमी की आस्था का सम्मान करना हमारा फंडामेंटल राइट्स है, हमारे संविधान में ये अधिकार है। दूसरी बात यह है कि राम मंदिर का जो निर्माण हो रहा है और जो राम मंदिर का निर्माण पूर्ण हुआ है, ये माननीय उच्चतम न्यायालय के आदेश से हुआ है। तो जितनी भी पॉलिटिकल पार्टी हैं हमारी, हमारे साथी सहयोगी सब बैठे हैं। दीपक जी, आपके शो में भी कई बार ये जिक्र आया था कि जिस समय सुप्रीम कोर्ट का फैसला नहीं आया था तो उस समय सारी पॉलिटिकल पार्टियां ये कहती थीं कि जो भी फैसला आएगा हम उसका सम्मान करेंगे। तो जब फैसला आ गया तो सारे ऑब्जेक्शन, सारे एलिगेशंस वो सब खत्म हो गए। अब सवाल इस बात का है कि अब सुप्रीम कोर्ट के फैसले के बाद मंदिर बन रहा है, मंदिर बनने के बाद में पूर्ण हो रहा है, उसके बाद उसका प्राण प्रतिष्ठा हो रही है। राम जन्मभूमि ट्रस्ट ने निमंत्रण दिया, तो जिन लोगों ने निमंत्रण प्राप्त किया ये उनके सौभाग्य का विषय है, और जिन लोगों ने निमंत्रण प्राप्त करके उस पर अस्वीकार की चिट्ठी लिखी, मैं उसको गलत मानता हूँ। मैं इसलिए गलत मानता हूँ कि किसी के घर में ब्याह होता है और वो निमंत्रण पत्र बांटता है, आप उसके घर जाओ बारात में या ना जाओ, उसे बुरा नहीं लगता।
बोलते रहिए आचार्य जी, आपका टाइम एक्सटेंड हो गया है, बोलते रहिए।
लेकिन अगर आप उसके उसकी चिट्ठी उसकी चिट्ठी उसकी चिट्ठी के बदले आप दूसरी चिट्ठी जारी करो कि नहीं हम तेरे घर ब्याह में नहीं आएंगे, हम तेरे निमंत्रण को ठुकराते हैं, तो ये, ये भारतीय संस्कृति और भारत के संस्कारों के विरुद्ध है।
इसलिए दीपक जी, सवाल ये उठता है, आज मायावती जी ने जो बात कही है मुझे बहुत अच्छी लगी उनकी बात। हालांकि उनके फैसले से हमारी पार्टी या हमारी पार्टी के साथ जो लोग गठबंधन में हैं उनको ठेस लगी है, पर बात साफ की उन्होंने। उन्होंने कहा कि मैं गठबंधन नहीं करूंगी, ये बात बहुत अच्छी कही। और उन्होंने कहा कि हमें राम मंदिर के प्राण प्रतिष्ठा समारोह की हमें खुशी है, हम उसका स्वागत करते हैं, बिल्कुल साफ बात कही। अब आप निमंत्रण को अस्वीकार कर रहे हैं और उसके बाद रामलला के दर्शन करने पूरे पार्टी के नेताओं की फौज भेज रहे हैं। तो प्रश्न ये पैदा होता है, देश की जनता स्टैंड जानना चाहती है, क्या हम भाजपा के खिलाफ हैं या राम के खिलाफ हैं? क्या कांग्रेस पार्टी या जो विपक्ष के नेता हैं वो भाजपा से लड़ना चाहते हैं या राम से लड़ना चाहते हैं? वो भाजपा से लड़ना चाहते हैं या हिंदुत्व से लड़ना चाहते हैं? भाजपा से लड़ना चाहते हैं या सनातन धर्म से लड़ना चाहते हैं? दीपक जी, भाजपा को लड़के हराया जा सकता है, भारत में राम से लड़के राम को नहीं हराया जा सकता। भाजपा को हराया जा सकता है, भाजपा को कई बार हराया गया है, भाजपा को हराया जाएगा, लेकिन सनातन को नहीं हराया जा सकता है। तो विपक्ष के कुछ नेता ऐसे हैं,
तो ये कौन सलाह देता है खड़गे जी को, सोनिया जी को? कौन लोग है प्रमोद कृष्णम जी, मैं जानना चाहता हूं ये कौन लोग है? आप तो अंदर के आदमी है, प्रियंका जी के एडवाइजर है, कौन सलाह देता है?
दीपक दीपक जी, कौन सलाह देता कौन नहीं देता, मुझसे ज्यादा अंदर के आदमी आप हैं, आपको सब पता है। लेकिन मैं उन विपक्ष के उन सभी नेताओं से यह आग्रह करना चाहता हूं कि आप भाजपा से लड़ो, राम से मत लड़ो। आप भाजपा से लड़ो, हिंदुत्व से मत लड़ो, आप भाजपा से लड़ो, सनातन से मत लड़ो, क्योंकि सनातन जो है किसी एक पार्टी का नहीं हो सकता है, राम किसी एक पार्टी के नहीं हो सकते। बीजेपी की उत्पत्ति हुई 1980 में, राम तो अखिल कोट ब्रह्मांड नायक राम है। बीजेपी की उत्पत्ति 1980 में हुई ना, राम तो आदि से अनंत तक है।
ठीक है, ठीक है।
राम की उत्पत्ति लाखों वर्ष पहले राम का अवतार हुआ।
अब प्रमोद कृष्णम जी एक सीधा जवाब, आज जो कांग्रेस के नेताओं के साथ हुआ, क्या वो भगवान राम का प्रकोप शुरू हो गया जैसा आपने कहा था? मारपीट, झूमा झटकी और झंडा लेकर मंदिर कौन जाता है आचार्य जी? पार्टी का झंडा लेकर मंदिर कौन जाता है, मुझे बताइए आचार्य जी।
नहीं, देखिए, पहली बात तो मेरा जो मेरा जो ऐतराज है वो इस बात को लेके है कि जब कांग्रेस पार्टी ने राम मंदिर के निमंत्रण को अस्वीकार कर दिया तो फिर अपने इन नेताओं को राम मंदिर का दर्शन करने क्यों भेजा? पहली बात, आप तो कह दो ना, मायावती जी ने बहुत साफ स्टैंड ले लिया, बहुत अच्छी बात है। सीताराम येचुरी ने साफ स्टैंड लिया कि नहीं, हम नहीं जाएंगे। अब प्रश्न ये पैदा होता है कि जो लोग ये भी चाहते हैं कि हमें हम राम हम राम विरोधी भी सिद्ध ना हों, हमें राम की कृपा भी मिले और राम मंदिर भी ना जाएं, ये दोनों काम एक साथ नहीं चलेंगे। क्योंकि ये जो भक्ति है ना, ये श्रद्धा का विषय है, ये विश्वास का विषय है, ये आस्था का विषय है। और मैं भारतीय जनता पार्टी के लोगों से कहना चाहता हूं कि कांग्रेस पार्टी के नेताओं के साथ जो बदतमीजी हुई है ये गलत है, ये नहीं होनी चाहिए, क्योंकि राम किसी एक दल के नहीं हो सकते हैं, राम किसी एक पार्टी के नहीं हो सकते हैं, राम को किसी हाँ, मैं, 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 मैं कहना चाहता हूं कि अगर भगवान राम का दर्शन करने, भगवान राम तो उनके भी है, राम को नहीं मानते, भगवान राम का दर्शन करने का अधिकार तो उनको भी है जो राम के विरोधी हैं।
ठीक है, शिवम त्यागी आपका जवाब।
राम का मंदिर सबका है, राम का मंदिर किसी एक पार्टी का नहीं है, राम सबके हैं, सब राम के हैं, कण कण में राम है।
ठीक है, शिवम त्यागी जी आपका जवाब ले लेते हैं, आज टाइम कम है थोड़ा सा।
देखिए दीपक जी, मैं एक चीज़ कहना चाहता हूँ। जाहिर है जिस तरीके से ये सब चीज़ें हुई हैं इनकी तो सभी निंदा करेंगे, इसमें तो कोई दो राय नहीं है, किसी के साथ कोई मारपीट या बदतमीजी नहीं हुई। और मुझे तो ऐसा सुनने में आया है, ऐसा, ऐसा कहा गया है कि भाई दौड़ा दौड़ा कर पीटा गया है कांग्रेस के नेताओं को, झंडा वगैरह फाड़ दिया, कपड़े वगैरह फाड़ दिए और लोगों ने नारे लगाए। और इस तरह की चीज़ें मुझे लगता है कि ये जो भावनात्मक सैलाब है इसको देखना बहुत ज़रूरी चाहिए था कांग्रेस को। आचार्य जी जो कहते हैं वो बिल्कुल ठीक बात है उनकी, और लगातार वो इस बात को उठाते भी रहे हैं, लेकिन कांग्रेस में ही लोग उनको कितना मानते हैं या कितनी उनकी मानते हैं वो एक सोच विचार का विषय है, ऐसा कभी हुआ नहीं। दूसरी एक और भी बात है, आप मुझे एक चीज़ बताइए, जब लगातार एक स्टैंड आपने ले लिया, आप राम विरोधी हैं। मैं अभी कुछ दिनों पहले के एम मुंशी की एक किताब पढ़ रहा था, उसमें साफ-साफ जिस तरीके से तमाम चीज़ें लिखी गई थी, किस तरीके से सोमनाथ के बारे में लिखा गया था, किस तरीके से ये बताया हुआ था कि सोमनाथ मंदिर जब बना था और जब उसकी प्राण प्रतिष्ठा हुई थी, उसमें भी पहला फर्श बनाने के बाद ही प्राण प्रतिष्ठा कर दी गई थी और उसके बाद पूरा भव्य मंदिर बना। बावजूद उसके सब कुछ जानते हुए कांग्रेस ने आ, सबसे पहले कि अधूरा मंदिर है, प्राण प्रतिष्ठा कैसे हो सकती है, उस पर हंगामा खड़ा किया, उस पर खबर बनाई। फिर उसके बाद आगे आए, कहते जी शंकराचार्य वाला विषय आया, फिर उसके बाद आगे आए कि नहीं हम तो रिजेक्ट ही करते हैं, हम जाएंगे ही नहीं, और आज पहुंच गए। आपको राम के नाम से फायदा चाहिए, आपको राम के नाम से वोट चाहिए, आपको अपने आप को सनातनी दिखाना है, आपको अपने आप को इस देश के सामने ऐसा प्रस्तुत करना है कि हम भी चाहते हैं कि चाहते थे कि राम मंदिर बने, लेकिन अंततः जो अंदर से आपके, आप में राम के प्रति नफरत है वो आज भी थी, कल भी थी, पांच जनरेशन पहले भी थी और आगे भी रहेगी। मुझे लगता है सिर्फ वोट के लिए जो आप ये दिखावा करते हैं ये बिल्कुल बेतरतीब है, इसका कोई तर्क ही नहीं है, इसका कोई लेना देना नहीं है। और मैं एक चीज और कहना चाहता हूं, आज की जनता समझदार है, आज की जनता आपके एक्शंस को, चीजों को देखती है, समझती है, परखती है, उसके बाद ही वो उसके ऊपर कोई रिएक्शन देती है। लेकिन अंततः मैं फिर से वही कहना चाहता हूं, जो इस देश में श्री राम का नहीं वो किसी काम का नहीं। और सच बात है ये, मर्यादा पुरुषोत्तम भगवान श्री राम ना भारतीय जनता पार्टी के जन्म अस्सी के दशक से आए हैं या फिर जनसंघ बावन के दशक से आए या फिर उन्नीस सौ पच्चीस संघ, वो हमसे पहले थे और जब तक ये धरती रहेगी तब तक रहेंगे। लेकिन भारतीय जनता पार्टी हमेशा राम काज में लगी रही और अगर मर्यादा पुरुषोत्तम भगवान श्री राम हिमालय है तो हम एक मिट्टी के कण के बराबर हैं, लेकिन वो कण भी श्री राम का ही है। जो लोग अपने आप को उससे अलग करके देखते हैं, अपने आप को उनसे अलग कर कर जो है राजनीति करना चाहते हैं, करें।
ठीक है
लोगों को अपनी राह चुननी थी, हमने श्री राम चुने, लोगों ने कुछ रावण रूपी शक्तियां चुनी, उनको बहुत बहुत शुभकामनाएं।
प्रमोद कृष्णम जी, क्विक जवाब आपका, मुझे बाकी गेस्ट के पास भी जाना है।
हाँ, देखिए, शिवम त्यागी जी जो बात कह रहे हैं वो बात उनकी अपनी ठीक है, मैं सहमत हूँ इस बात से, लेकिन मैं फिर भी ये कहना चाहता हूँ कि अगर कोई भगवान राम का दर्शन करने जा रहा है तो उसके साथ मारपीट होना, कांग्रेस के झंडे को फाड़ देना, ये बात।
Zee News.